तो फाइनली गाइस बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपको आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप फोटो के बैकग्राउंड को कैसे ब्लर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो फोटो है इसके बैकग्राउंड का कोई भी ब्लर नहीं है, साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो ऐसे फोटो को आप जो है सो ऐसे कैसे ब्लर कर सकते हैं, देख सकते हैं इसमें पूरी तरह से background blur है, चेहरा वैसा का वैसा ही है, background blur है। इससे पहले भी हम दूसरे चैनल के लिए एक वीडियो बनाए हैं जिसमें देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के फ़ोटो को जो है सो इस प्रकार से ब्लर कर सकते हैं, पीछे का ब्लर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप प्रोफेशनल तरीके से DSLR की तरह जो है सो बैकग्राउंड को कैसे ब्लर कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और आपको बताते हैं सारी जानकारी। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जिसका नाम है स्नैपसीड। यह एप्लीकेशन जो है सो आपको प्ले स्टोर पर इजीली मिल जाएगा। तो इसको जो है सो अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो पहले बार स्नैपसीड को जैसे आप ओपन करोगे तो ओपन करने के बाद यहाँ प्लस का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। प्लस के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो आपके गैलरी ओपन हो जाएगा। तो गैलरी से आपको वो फोटो पर क्लिक कर देना है जिस फोटो के बैकग्राउंड को आप जो है सो ब्लर करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम आपको इस फोटो को करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप जैसे फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो साइड में आपको कुछ फ़िल्टर भी देखने को मिल जाएगा। अगर आपको कोई फ़िल्टर अच्छा लगता है तो उसको जो है सो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे फ़िल्टर आपको शो कर जाता है। तो यहाँ पर जिस भी फ़िल्टर को आप लेना चाहते हैं यहाँ से ले सकते हैं। तो हम एक फ़िल्टर को चूज कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ सही के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब चलिए आपको बताते हैं ब्लर करने का प्रोसेस क्या है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पेन के ऑप्शन पे एक बार आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर बहुत सारे टूल्स ऑप्शन आपको नज़र आएगा। तो यहाँ पर अब आपको हीलिंग वाला एक ऑप्शन मिलेगा, हीलिंग पे आपको क्लिक कर देना है। हीलिंग पे क्लिक करने के बाद अपने फिंगर से इस प्रकार से ये जो आपका फोटो है तो आपके जो है सो शरीर के ऊपर पूरी तरह से इस लाल करके इस ऐसे जो है सो ढक देना है। ढकने के बाद इसको छोड़ देना है। जैसे आप छोड़ दोगे तो छोड़ने के बाद देख सकते हैं हमारा जो फोटो है इस फोटो में हमारा जो शरीर है वो पूरे के पूरे हट चुका है और सिर्फ हमारा बैकग्राउंड वाला सीन ही रह गया है। अब आपको सही के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। फिर से आपको टूल्स पे क्लिक कर देना है और टूल, टूल पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं लेंस ब्लर। लेंस ब्लर पे आपको क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आप इसको छोटा करके यहाँ पर जो है सो इसको छोटा कर लेना है और इसको ये जो ब्लू कलर का ऑप्शन है इसको बीच में आपको रख देना है। आपको उस जगह रखना है जहाँ पर लगे कि हमारा फोटो जो है सो हमारा शरीर के पीछे में जो है सो ढका जाए। तो यहाँ पर हम इसको छोड़ देते हैं। तो अब आपको क्या करना है, देख सकते हैं ब्लर आप बढ़ा भी सकते हैं। जैसे हम इस तरफ करते हैं, यहाँ पर आपको डिस्प्ले पर फिंगर को रख के लेफ्ट राइट करना है। लेफ्ट करोगे तो आपके ब्लर जो है सो देख सकते हैं ब्लर पूरा तरह से कम होता है और जैसे राइट की तरफ ले जाओगे तो ब्लर ज़्यादा हो जाता है। तो आपको अपने अनुसार देखना है कि आप कितना ब्लर रखना चाहते हैं। तो हम जो है सो इसको 50% पे फिक्स कर देते हैं, इतना ब्लर हम रखना चाहते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, सही के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सही के ऑप्शन पे क्लिक करते ही हमारा ये ब्लर बैकग्राउंड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अब हमें फिर से पेन के ऑप्शन पे क्लिक करके सबसे नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा डबल एक्सपोजर। डबल एक्सपोजर पे आप जैसे क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके हमें उसी फ़ोटो को फिर से अपने गैलरी से ले लेना है जिस फोटो को आपने पहले पहले बार ब्लर करने के लिए सेलेक्ट किए थे, ये वाला। तो हमने इसको ले लिया है। देख सकते हैं कुछ अजीब टाइप सा दिखाई दे रहा है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ ओपेसिटी का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करके इसको फुल बढ़ा देना है। देख सकते हैं अब हमारा फोटो क्लियर हो चुका है। फिर से सही के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं आप बोलोगे कि यहाँ पर ब्लर तो हुआ ही नहीं। अब ब्लर जो है सो हमारा ब्लर का प्रोसेस अब हम स्टार्ट करेंगे। इतना करने के बाद ही ब्लर का प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो अब आपको क्या करना है, इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं व्यू एडिट्स का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे साइड में कुछ ऑप्शन आएगा, आपको डबल एक्सपोजर पे क्लिक कर देना है। यहाँ ब्रश वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ऑप्शन है। अब ये जो हमारा फोटो है इसमें दो प्रकार का फोटो है। एक है हमारा ब्लर किया हुआ बैकग्राउंड और एक है अभी जो हमने फोटो दिए हैं वो। तो एक के ऊपर एक है। तो हमें क्या करना है, इस प्रकार से हमें ऐसे देख सकते हैं, यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। इस पर एक बार क्लिक करोगे तो ये हट जाएगा, फिर से क्लिक करोगे तो ऊपर वाला आ जाएगा। यहाँ देख सकते हैं दो तीर के ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर लेफ्ट वाले पे क्लिक करके जीरो कर देना है, जैसे देख सकते हैं। राइट वाले पे क्लिक करोगे तो ये बढ़ेगा, नीचे वाले लेफ्ट वाले पे करोगे तो घटेगा। तो, तो आपको करना क्या है, राइट वाले पे क्लिक करके जो है सो इसको बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद आपको क्या करना है, ये जो ऑप्शन है इस साइड का, इस पर क्लिक जैसे करोगे तो क्लिक करने के बाद हमारा ये फ़ोटो आ जाएगा। एक बार फिर क्लिक करोगे तो ये हट जाएगा। आपको लाना है, इस प्रकार से लाना है। अब आपको क्या करना है, इस फोटो को जूम करना है। जूम करने के बाद आपको फिंगर से इस प्रकार से आपको चलाते जाना है। देख सकते हैं आपको अपने फ़ोटो पे नहीं चलाना है, साइड में चलाना है। इस प्रकार से आपको जूम करना है। जूम करने के बाद बहुत ही बारीकी से आपको फ़ोटो के साइड साइड में इस प्रकार से आपको कर देना है। पूरी अच्छे से करना है। थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन आपको अपने चेहरे के ऊपर में इसको नहीं चढ़ाना है और थोड़ा सा छोड़ना भी नहीं है। इस प्रकार से आपको अपने चेहरे के साइड साइड में कर देना है। फिर इस प्रकार से आप जो है सो इसको सारे में कर देना है। सिर्फ चेहरा को छोड़कर सभी को यहाँ पर करना है। इस प्रकार से देख सकते हैं हमारा ब्लर हो गया है। इस प्रकार से आपको करना है। इसमें थोड़ा सा समय लग सकता है, लेकिन इसी प्रकार से जो सो अगर ब्लर करोगे तो देख सकते हैं कितनी स्मूथ तरीका से ब्लर हो रहा है। इस ब्लर को देखकर जो है सो DSLR भी शर्मा जाएगा। तो इस प्रकार से आपको करते जाना है। यहाँ पर हम इस वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देते हैं क्योंकि इसको करने में थोड़ा समय लगेगा।
तो फाइनली गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने पूरे फोटो को साइड में बहुत ही बारीकी से जो है सो इस प्रकार से हमने चलाया है और हमारा फोटो जो है सो पूरी तरह से ब्लर हो चुका है। लेकिन यहाँ पर हमने आपको एक चीज़ ये नहीं बताया है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर जो है सो आप साइड में चला रहे हो और गलती से ये ब्लर के ऑप्शन आपके शरीर पे इस प्रकार से आ जाता है, तो इसको आप कैसे करोगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ये साइड में जो ये तीर वाला ऑप्शन है इसको आपको बढ़ाना है हंड्रेड पर और उसके बाद इस प्रकार से कट कर देना है। तो इस प्रकार से कट हो जाएगा। फिर से आपको दोबारा ब्लर करने के लिए आपको दूसरे साइड के तीर वाले ऑप्शन को जो है सो माइनस कर देना है और इस प्रकार से फिर से आप जैसे करोगे ऐसे तो होने लगेगा। फिर अगर ज़्यादा हो जाता है तो दूसरे साइड के तीर पे क्लिक करके सौ पे ले जाके इसको इस प्रकार से आप हटा सकते हैं। तो देख सकते हैं कि इस प्रकार से हमने इस फोटो के पूरे फोटो को जो है सो ब्लर कर दिया है और ये ब्लर जो है सो DSLR से भी अच्छा ब्लर हुआ है। तो इस प्रकार से आप ब्लर कर सकते हैं। अब आपको चलिए बताते हैं इसको सेव कैसे करोगे गैलरी में। यहाँ सही के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, इस तीर के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, देख सकते हैं यहाँ पे हम स्नैपसीड के होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। सेव करने के लिए आपको यहाँ ये जो ऑप्शन है को इस पर क्लिक कर देना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ये फ़ोटो जो है सो हमारे गैलरी में सेव हो चुका है। तो इस प्रकार से जो है सो आप किसी भी फ़ोटो के बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इसके अलावा किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching this video.